हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं इस तरह से अमेज़ोन में मिलने वाले गैजेट के बारे में इस तरह से लेके आई हूँ, जो कि आप इसे अमेज़ोन पर सर्च करके आप ये नए नए गैजेट हैं जिसे आप अपने घर को सजा सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। काफ़ी यूज़फुल गैजेट हैं, इसे आप अमेज़ोन पर आसानी से सर्च करके आप इसे ले सकते हैं या आप किसी दुकान से भी इसे ले सकते हैं। तो सबसे पहला है ये मल्टी लेयर बॉक्स, जिसमें आप मोमोज, गुजिया को इस तरह से बंद करके एयर टाइट करके इसे आप फ्रीजर में रखते हैं तो ये कई दिनों तक स्टोर रहता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। अगला है ये वॉल माउंटेड सेट, जिसे आप इस तरह से दीवार में चिपका करके इसमें बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं, जिससे आप कम जगह में या किसी भी साइड में किचन में आप इसे चिपका सकते हैं, तो काफ़ी यूज़फुल है। अगला है wall mounted invisible cloth hanger, जिसमें आप अपने कपड़े को कहीं भी सुखा सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा गैजेट है। उसके बाद ये है स्टील का टूल, जो कि इस तरह से एप्पल को साफ भी कर सकता है और इसे छील भी सकता है, तो इसे पीलर भी बोल सकते हैं और कटर भी बोल सकते हैं। ये दोनों का ही काम करता है। ये बहुत ही अच्छा गैजेट है, तो इसे भी आप ले सकते हैं। अगला है डोर मैट, जिसे आप बाथरूम के बाहर डालते हैं, जहाँ पे बार-बार पानी गिरता है, तो ये पानी को बहुत अच्छे से सोख करता है। ये काफ़ी यूज़फुल है, इसे आप कहीं भी डाल सकते हैं। अगला है ये पोर्टेबल शू ऑर्गेनाइजर रैक, जिसमें आप बहुत सारे शू को इस तरह से रख सकते हैं और किसी भी साइड में रख सकते हैं, किसी कोने में, बहुत कम जगह में आसानी से आ जाता है। ये है स्टील का टू लेयर डिश रैक, जिसमें आप बहुत सारे बर्तन को एक एक धुल करके इस तरह से रखते हैं। इसमें पानी निकलने के लिए भी बना होता है, तो कहीं भी पानी रुकता नहीं है, काफ़ी यूज़फुल है। ये है नए डिजाइन में बाउल, जो कि आपके राइस को या किसी चीज़ का जब पानी छानना होता है, बहुत ही अच्छे से पानी निकल जाता है, काफ़ी अच्छा है। इस तरह से आप इसका पानी निकाल सकते हैं और काफ़ी यूज़फुल है। अगला है स्लाइसर, जिसमें कि आप आलू को, गाजर को, खीरे को, किसी को भी स्लाइस रूप में इस तरह से काटना हो तो काफ़ी आसान हो जाता है। तो स्लाइसर करके आप इसे देख सकते हैं। ये है जैसे कि आप कहीं ट्रैवल कर रहे हैं तो ट्रैवलिंग बैग, जैसे कि आप आसानी से कहीं भी इसको ले जा सकते हैं, काफ़ी यूज़फुल है। ये ट्रैवल करने के लिए काफ़ी अच्छे छोटे-छोटे बैग हैं, जिसमें बहुत सारे सामान इस तरह से आ जाते हैं। ये है पोर्टेबल शू रैक, जिसमें आप इस तरह से शू को रख सकते हैं और इसे कहीं भी रख सकते हैं। तो छोटी सी जगह में साइड में डोर के पीछे कहीं भी आप इसे लगा दीजिए, बहुत सारे शू इसमें आ जाते हैं, काफ़ी यूज़फुल है।
यह है wall mounted inner wear bag, जिसमें आप बहुत सारे कपड़े को इस तरह से वेयर को इस तरह कर सकते हैं। ये देखिए तो काफ़ी यूज़फुल है। थोड़ी सी जगह में इसे भी आप दीवार में कहीं भी सेट कर सकते हैं। छोटी सी जगह में कहीं भी साइड में आप लगा दीजिए, आपका बहुत सारा काम आसान हो जाता है। ये है पंप, जिससे आप इस तरह से कहीं भी लगा देते हैं तो आपका जो पानी है इस तरह से बड़ी आसानी से निकल जाता है और थोड़ी सी जगह में ये बहुत ही अच्छे से देखिए पानी कहाँ पाइप के तरीके से बाहर चला जाता है। ये है three storage ले, थ्री लेयर शेल्फ, जिससे कि आप फ्रिज में इस तरह से लगाकर इसमें टमाटर एक जो भी स्टोर करना है इस तरह से आप स्टोर कर सकते हैं। ये है डोर मैट, जिससे कि आप आसानी से कहीं भी डाल देंगे तो आपका पानी अच्छे से बहुत ही अच्छा है। देखिए कितना साफ़ सुथरा रहता है और सारा इसका पानी भी निकल जाता है। इस तरह से आप इसे दरवाजे के बाहर लगा सकते हैं। यह है प्लास्टिक क्लिप, जिसे आप इस तरह से लगाकर बहुत सारे सामान को इसमें रखते हैं तो आपका जो सामान है फ्रीजर, फ्रिज में, डोर में तो बहुत अच्छे से स्टोर रहता है, गिरने का बिल्कुल भी डर नहीं रहता है। ये है अम्ब्रेला फूड कवर, जिससे कि आप अपने खाने को इस तरह से रख कर ढक देते हैं तो इसमें मक्खी वगैरह नहीं आएगी और इसे कहीं भी आप हैंग कर दीजिए तो ये भी काफ़ी यूज़फुल है। इस तरह से मच्छर मक्खी नहीं बैठेंगे। ये है बाथरूम ऑर्गेनाइजर रैक, जिसमें आप बहुत सारी चीज़ें इस तरह से हैंग कर सकते हैं, काफ़ी यूज़फुल है। ये देखिए टावल को भी हैंग सक, कर सकते हैं और स्लीपर को भी, जो भी छोटी मोटी चीज़ें उसे आप इस तरह से लगा सकते हैं। ये सिलिकॉन का स्पंज है, जिससे बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग हो जाती है, तो काफ़ी यूज़फुल होता है। इसे आप बर्तन को धुलने में यूज़ कर सकते हैं, इसमें टांगने के लिए भी बना होता है। यह बैंड, जिससे आप अपने कंबल को या तकिए जो भी चीज़ बैंड करने वाली होती है उसको अच्छे से बैंड करके बहुत कम जगह में इस तरह से रख सकते हैं। काफ़ी जगह भी नहीं लेता, बहुत ही अच्छे से सुरक्षित रहता है। इस तरह से आप किसी भी चीज़ को बैंड कर दीजिए। कंबल, रजाई, बिस्तर को आप इस तरह से करके रख सकते हैं। ये है रीयूजेबल टिश्यू पेपर, जिसे आप इस तरह से साफ़ करके इसे फेंक दीजिए, काफ़ी यूज़फुल होता है। और बहुत सारी चीज़ों को ये मतलब पानी, दूध, जो भी चाय वगैरह गिर जाती है उसको बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेता है और इसे आप धुल भी सकते हैं। ये पोर्टेबल स्टूल, जिसे कि आप इस तरह से बैठने के लिए या किसी भी चीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए काफ़ी यूज़फुल है, तो इसे भी आप ले सकते हैं। ये है वॉल माउंटेड सोप बॉक्स, जिसमें आप सोप को रखते हैं तो काफ़ी अच्छे से रहता है और कहीं भी ये बाथरूम में इसे आप चिपका दीजिए या वॉश बेसिन के पास, ये काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी कम जगह में आ जाता है और आपके लिए आसान भी हो जाता है। यह है फ्लोर क्लीनिंग स्पॉन्ज, जिससे कि आप बहुत ही अच्छे से जब करते हैं तो इसमें बहुत सारी चीज़ें सोख लेती हैं और काफ़ी अच्छा स्पॉन्ज है, तो इस तरह से आप इसे भी ले सकते हैं, जिससे चाय वगैरह गिर जाती है जो भी, तो थोड़ी सेकेंडों में ही आप इसे साफ़ कर सकते हैं।
ये है वेजिटेबल ग्राइंडर एंड स्लाइडर, तो दोनों का काम करता है। इस तरह से आप इसे ग्राइंड भी कर सकते हैं और स्लाइड के रूप में भी काट सकते हैं, तो काफ़ी यूज़फुल है। यह है स्पाइस रैक, जिसमें आप स्पाइसी चीज़ें दीवार में थोड़ी सी जगह में इस रैक को लगाकर अपनी चीज़ों को काम को आसान बना सकते हैं। यह है वेजिटेबल पीलर, जिसे आप इस तरह से सब्जियों को छीलना हो तो इस तरह से पीलर का काम करता है। काफ़ी यूज़फुल है, काफ़ी कचरा भी इसी में आ जाता है और आप आसानी से फेंक दीजिए, इसको धुलकर रख दीजिए। यह है इलेक्ट्रिक फ्रायर में यूज होने वाला कुकिंग मैट, जिससे कि आप अपने इससे आपका जो इलेक्ट्रिक फ्रायर है वो सुरक्षित रहेगा। यह है सिंक नेट रैक, जिसमें आप इस तरह से सब्जियों को धुल कर आसानी से सिंक में लगाने के बाद रख सकते हैं, बर्तन को भी रख सकते हैं। काफ़ी ये सिंक रैक काफ़ी यूज़फुल होता है। इस तरह से इसका पानी सारा लीक होकर निकल जाता है, सब्जियां बर्तन वगैरह जो भी हैं साफ़ रहते हैं। यह है हाई स्पीड मग मेकर, जिसमें आप इस तरह से किसी भी चीज़ का शेक बना सकते हैं। काफ़ी आसान होता है, आप देख सकते हैं। यह स्पॉन्ज बैग, जिसमें आप इस तरह से सामान को रख कर रख दीजिए और आपका जो स्पॉन्ज है इस तरह से आप धुल भी सकते हैं, साबुन भी डाल सकते हैं, कोई भी चीज़ आप डाल कर इसमें रख सकते हैं, जो कि हैंड वाश हो की चीज़ें हों या नहाने के लिए। यह इलेक्ट्रिक सैंडविच मेकर, ये अपन आप इसमें सैंडविच या कुछ भी चीज़ें जो बनाना हो, आमलेट, तो आप बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो काफ़ी यूज़फुल होता है। इन चीज़ों को आप अमेज़न पे सर्च कर सकते हैं या आप किसी शॉप से इस तरह से ले सकते हैं। तो काफ़ी यूज़फुल सारे गैजेट हैं। और वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Cook Veg with Manju में बस आज के लिए इतना ही। अब मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।